अगला टॉपिक है व्यंजकों का सन्निकटन एवं सरलीकरण approximation and simplification of an expression अब सन्नि, सन्निकटन या अप्रोक्सीमेशन क्या होता है? किसी संख्या के आधे अथवा आधे से अधिक भाग का सन्निकट या लगभग मान उसके पूरे मान के बराबर माना जाता है। संख्याओं का सन्निकटन कैसे करते हैं हम? किसी संख्या के दिए हुए स्थान जैसे इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार आदि में सन्निकटन करते समय यदि उसके दाएँ वाला अंक पाँच या पाँच से अधिक हो तो उस दिए हुए स्थान वाले अंक में एक जोड़ देते हैं तथा दाएँ स्थान वाले अंकों को शून्य में बदल देते हैं। अभी करके देखेंगे तो आपको आसान लगेगा, ऐसे समझ नहीं आता, गणित गणित तो करने से आता है। जैसे 19 का दहाई में सन्निकटन, अब 19 में दहाई का अंक है एक, इसके दाईं तरफ दाईं वाला अंक है जो पाँच या पाँच से अधिक हो तो ये पाँच से अधिक है, तो उस दिए हुए स्थान वाले अंक में एक जोड़ देते हैं। अभी इस एक में एक जोड़ देंगे और दाएँ स्थान वाले अंकों को शून्य कर देते हैं, तो इस एक की जगह एक जोड़ जोड़ दिया, दो हो गया, और ये स्थान पे हम शून्य लिख देंगे दाईं ओर जो होते हैं। तीन सौ सत्तावन का दहाई में सन्निकटन, अब ये दहाई का सन्निकटन हमने ढूंढना है पाँच, तो इसके हम दाईं तरफ देखेंगे, इसके दाईं तरफ पाँच या पाँच से अधिक होना चाहिए, ये सात है तो ये अधिक है, तो हम इसमें एक जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा छः, तो तीन को तो ऐसे ही ऐसे लिखेंगे छः, और दाईं वाले अंकों को शून्य में बदल देंगे, ये शून्य हो जाएगा। तो तीन सौ सत्तावन का दहाई में सन्निकटन हो जाएगा तीन सौ साठ। आप समझ रहे होंगे, ये जितना करेंगे उतना ही आसान होता चला जाएगा। बाईस हजार पाँच सौ तिरानवे का सैकड़े में सन्निकटन, अब सैकड़े में सन्निकटन सबसे पहले सैकड़े के नीचे अंडरलाइन कर लो, पाँच है। अब हमने पाँच का सन्निकटन करना है तो पाँच के दाईं तरफ देखेंगे नौ है, ये पाँच या पाँच से अधिक है तो इसमें एक जोड़ देंगे। ध्यान रखना है जिसका सन्निकटन कर रहे हैं उसी में एक जोड़ना है। तो बाईस हज़ार तो ऐसे कैसे, पाँच में एक जोड़ दिया और बाद में जितने भी अंक हैं उनको सबको शून्य कर देंगे। तो यहाँ पे हमें दो शून्य करने पड़ेंगे क्योंकि इसको इसको दोनों को शून्य करेंगे। अब छप्पन हज़ार सात सौ नवासी का दस हज़ार में सन्निकटन। अब दस हज़ार में सन्निकटन करना है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार। तो इसका सन्निकटन करना है हमने। इसके दाईं तरफ छः है, ये पाँच या पाँच से अधिक है तो इसलिए इसमें एक जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा छः। अब इसके जो भी हैं वो सब शून्य हो जाएंगे, एक दो तीन चार। तो हम चार शून्य लगाएंगे इसमें, एक दो तीन चार। तो ये था छप्पन हज़ार सात सौ नवासी, तो इसका सन्निकटन हो गया साठ हज़ार। अब हम दशमलव संख्याओं का सन्निकटन यानी कि अप्रोक्सीमेशन ऑफ डेसिमल नंबर्स ये सीखेंगे। इसमें जो दशमलव के बाद वाला अंक पाँच या पाँच से बड़ा हो, दशमलव के बाद वाला अंक अगर पाँच या पाँच से बड़ा हो तो फिर क्या करते हैं, दशमलव से जो पहले अंक है उसमें एक जोड़ देते हैं। जैसे अठारह दशमलव छः है तो ये दशमलव के बाद वाला पाँच या पाँच से अधिक है तो ये हो जाएगा उन्नीस। चौबीस दशमलव पाँच चार, अब ये पाँच है तो ये इसमें एक जोड़ देंगे, ये हो गया पच्चीस। इसको ऐसे ही देख सकते हैं हम, एक सौ तीन दशमलव चार। अब ये पाँच से कम है तो पाँच से कम है तो एक नहीं जोड़ेंगे, तो ये एक सौ तीन ही रह जाएगा। ठीक है, दशमलव के बाद पाँच या पाँच से अधिक हो तभी एक जोड़ेंगे इसमें, नहीं तो इसको ऐसे कैसे लिख देंगे। अब चौवन दशमलव छः सात का सन्निकटन करना है दसवें स्थान तक, तो दसवां यानी कि एक बटा दस। तो हम इसको देखेंगे, इस छः को, छः से दाईं तरफ सात है, सात पाँच या पाँच से अधिक है तो हम इसमें एक जोड़ देंगे, तो ये हो जाएगा चौवन दशमलव सात।
अब आगे उनसठ दशमलव छः आठ सात का सन्निकटन सौवें स्थान पर, तो दसवां स्थान यहाँ पे होता है, सौवां स्थान यहाँ पर अगला स्थान होगा। तो इसका सन्निकटन करना है हमने, तो इसके दाईं तरफ जाएँगे। इसकी दाईं तरफ देखा हमने, ये सात है, ये पाँच या पाँच से अधिक है, तो इसमें एक जोड़ देंगे, तो ये हो जाएगा उनसठ दशमलव छः नौ। अब बच्चों व्यंजकों का सरलीकरण सीखते हैं, सिंप्लीफिकेशन ऑफ एन एक्सप्रेशन। ये क्या होता है? एक ही व्यंजक में जब कई संक्रियाएं जैसे कोष्टक, गुणा, भाग, जोड़, घटा आदि हल करनी हो तो इस क्रिया को सरलीकरण या सिंप्लीफिकेशन कहते हैं। जैसे पंद्रह भाग पाँच गुणा दो, अब इसमें क्या है, भाग का निशान भी है, गुणा का निशान भी है, तो हम यहाँ पहले कौन सा करें, तो इसका एक नियम बना है, उसे कहते हैं बोर्ड मैथ्स का नियम। इस क्रम से हम हल करेंगे। सबसे पहले कोष्टक यदि कोई है, फिर ऑफ, गुणा आदि। तो बोर्ड में इसका मैं मतलब बता देता हूँ। बी मतलब ब्रैकेट, ब्रैकेट यानी कि कोष्टक कहते हैं हिंदी में। ऑफ, ओ ऑफ का, इसका मतलब भी गुणा होता है। फिर डी डिवीजन यानी कि भाग, एम मल्टीप्लिकेशन यानी कि गुणा, ए एडिशन यानी कि जोड़, एस सब्ट्रैक्शन यानी कि घटा। तो हम सबसे पहले अगर ये बहुत सारे चिन्ह आ जाएं तो सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, उसके बाद ऑफ को, इसी क्रम में हम इनको सॉल्व करेंगे। अब इस उदाहरण में भाग और गुणा है, तो इसमें पहले क्या है, डी, पहले डी को सॉल्व करेंगे, उसके बाद एम, इसी सीरीज में चलेगा ना। डी मतलब भाग, एम मतलब गुणा। तो पहले हम इसको यानी कि भाग करेंगे। पंद्रह को पाँच से भाग दो तो ये तीन आएगा, तीन गुणा दो। भाग को हमने हल कर दिया, अब सिर्फ एक रह गया हमारे पास, तीन गुणा दो तो ये हो गया छः। कुछ बच्चे गलती कर सकते हैं, वो इसको ऐसे हल करने की कोशिश भी कर सकते हैं, जैसे पंद्रह भाग पाँच गुणा दो। कुछ बच्चे गुणा पहले कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, दस, तो पंद्रह भाग दस। अब दस को अगर पंद्रह से भाग देंगे तो उत्तर आएगा एक दशमलव पाँच, जो कि गलत होगा। सही उत्तर ये।
ठीक है, अब हम देखते हैं कि ब्रैकेट भी, कोष्टक भी कई तरह की होती हैं, जैसे रेखा कोष्टक, छोटा कोष्टक इस तरह का होगा, मंझला कोष्टक ये ऐसा होगा, इसको लंगड़ी कोष्टक भी कहते हैं कुछ लोग, बड़ी कोष्टक तो बड़ी ब्रैकेट ये इस तरह से होती है, इनके यही अलग निशान है। तो अगर ये सारी कोष्टकें आ जाएं तो सबसे पहले हम रेखा कोष्टक, जैसे पाँच घटा तीन, इसके ऊपर एक लाइन से लगी होगी, इसे सबसे पहले इसको हल करेंगे। इसके बाद छोटी, फिर मंझली, फिर बड़ी कोष्टक को हल करेंगे। ठीक है, तो एक सवाल हम करके देख लेते हैं। सात घटा मंझली ब्रैकेट छः घटा छोटी ब्रैकेट शुरू, पाँच घटा तीन छोटी ब्रैकेट बंद, मंझली ब्रैकेट बंद। अब सबसे पहले हमें इसमें कोई रेखा कोष्टक तो है नहीं, तो उस, उसकी तो समस्या ही नहीं है। छोटा कोष्टक है इसमें, पहले इसको हल करते हैं। तो बाकी का हम ऐसे कैसे लिखेंगे, सात घटा मंझला ब्रैकेट छः घटा, अब इस हिस्से को हम इसको हल कर देंगे। पाँच में से तीन घटा कितना होता है बच्चों, दो। तो ये ब्रैकेट छोटी हल हो गई हमारी, तो उसको हम नहीं लिखेंगे। अब हमारे पास सिर्फ मंझली ब्रैकेट रह गई। अब हम इसको भी सोल्व कर देते हैं। सात घटा छः में से दो कितना होता है, चार। तो इस तरह से हमने ये भी हल कर दी। अब ब्रैकेट हटाने का मतलब है उसको बस लिखो मत, अपने आप हट गई। बीच वाला जो भी हल कर दो और वो अपने आप हटी मानी जाती है। अब रह गया हमारे पास सात घटा चार, एक ही निशान रह गया, तो इसको आसानी से आप कर सकते हो। अपने पास दो घटा मंझली ब्रैकेट तीन घटा छोटी ब्रैकेट शुरू चार घटा रेखा कोष्टक तीन घटा दो छोटी ब्रैकेट बंद मंझली ब्रैकेट बंद, ये व्यंजक है, इसको सरल कीजिए। तो हम सबसे पहले कोष्टक अगर कई तरह की हो तो कौन सी सबसे पहले कोष्टक हल करेंगे, रेखा कोष्टक। सबसे पहले रेखा कोष्टक, यानी कि ऊपर ये एक लाइन छत सी डली होती है, पहले इसको हल करेंगे, उसके बाद छोटी छोटा जो है, फिर उसके बाद मंझली, फिर बड़ी ब्रैकेट को। तो हम शुरू करते हैं, बाकी को ऐसे कैसे लिख लेंगे, दो घटा मंझली ब्रैकेट तीन घटा छोटी ब्रैकेट शुरू चार घटा। अब रेखा कोष्टक तीन में से दो घटाने बहुत आसान होता है, बस आप एक के बाद एक बोर्ड में इसके सूत्र से ही करते चले जाओ। तो ये रेखा कोष्टक हम देखते हैं कि हल हो गई।
ठीक है, अब छोटी कोष्टक हल करनी है तो बाकी ऐसे ऐसे दो घटा मंझली ब्रैकेट तीन घटा। अब चार में से एक कितना होता है? तीन। चार में से एक तीन। तो ये हटी अपने आप मानी जाती है। हल कर दो और फिर उसको लिखना नहीं हमने अगले स्टेप में। तो ये हट गई, अब मंझली ब्रैकेट रह गई। अब तीन में से तीन शून्य होता है तो दो घटा, ये हमने हल कर दी, तीन में से तीन शून्य, तो ये भी हट गई। अब दो में से शून्य घटाएँगे तो कितना आएगा? दो आएगा। यही हमारा आंसर।
चिन्हों के नियम समझ लेते हैं। ये केवल गुणा में और भाग में इस्तेमाल होते हैं, जोड़ और घटा में बिल्कुल इस्तेमाल नहीं होते, सिर्फ गुणा में और भाग में। तो गुणा और भाग में जब जमा जमा आ जाए तो तो जमा ही होंगे, ये कोई दिक्कत ही नहीं है। जमा और घटा यानी कि प्लस और माइनस आ जाए तो फिर क्या होगा? माइनस। माइनस पहले आ जाए तो भी माइनस, माइनस प्लस माइनस, लेकिन दोनों तरफ माइनस यानी कि घटा आ जाए, घटा घटा, तो वो हो जाता है प्लस यानी कि जोड़।
अभी कुछ।
ठीक है, मैं हो अभी कुछ होमवर्क दे रहा हूँ आपको, ये तीन सवाल हैं, तो ये अच्छे से आप पढ़ लो और इनको हल करके दिखाइए। ठीक है, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही गणित अच्छा होता है और करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, practice makes a man perfect. ठीक है, जितना अभ्यास करेंगे उतना ही आपका गणित अच्छा हो जाएगा और आपको बहुत आसान लगने लगेगा।